So hello everybody my dear student friends, अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा में हो तो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा ने अभी-अभी एग्जाम से रिलेटेड बहुत बड़ा नोटिफिकेशन दिया है और अगर ये नोटिफिकेशन को, अगर ये इंस्ट्रक्शंस को आप फॉलो नहीं करते हो तो आपका सप्ली भी हो सकता है, आप फेल भी हो सकते हो या फिर आपके अगेंस्ट में आरए भी हो सकता है। तो exam related general instructions University of Calcutta ने रिलीज किया है। ये पूरा का पूरा पीडीएफ, लंबा चौड़ा पीडीएफ है। ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो उस डिस्क्रिप्शन में हम लोग टेलीग्राम का लिंक दे दिया, वहां पर जाइए, वहां पर ये पीडीएफ अपलोड कर दिए, पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिएगा। लेकिन इसके जो कुछ की पॉइंट्स है वो मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूं, जिससे अगर आप पूरा रीडिंग नहीं भी करेंगे तो आपके लिए जो काम का इंफॉर्मेशन है वो आप समझ जाएंगे। चलिए आइए देखिए, सबसे पहले my dear student friends, university ने दो, इस पूरे पीडीएफ को दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक है जनरल इंस्ट्रक्शंस और एक है instruction regarding answer book. General instruction का मतलब होता है कि एग्जाम देने जाओगे तो किन किन बातों को ध्यान में रखोगे, और इंस्ट्रक्शन रिगार्डिंग आंसर बुक का मतलब है कि जब आंसर पेपर में लिखते हो ना तो कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना। भाइयों और पहलो बहनों, सबसे पहले जनरल इंस्ट्रक्शन। जनरल इंस्ट्रक्शन में क्या है बताइए। जनरल इंस्ट्रक्शन में यूनिवर्सिटी ने सबसे पहले कहा है कि आपके पास तो एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन कार्ड होना जरूरी है। अगर एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन कार्ड नहीं है तो आप एग्जाम दे नहीं पाएंगे। क्लियर। दूसरा बात यूनिवर्सिटी ने कहा है कि एग्जाम हॉल में पहला दिन, जिस दिन पहला एग्जाम होगा आपका, एक घंटा पहले दरवाजा खुल जाएगा, लेकिन सेकंड एग्जाम से सिर्फ पंद्रह मिनट पहले ही दरवाजा खुलेगा एग्जाम का। ठीक है, तो आप अगर दो घंटा पहले भी जाके वहां बैठते हो तो कोई फायदा नहीं है, आपको बाहर में ही वेट करना पड़ेगा। क्लियर। अच्छा, लेट के रिगार्डिंग यूनिवर्सिटी ने कहा है कि एग्जाम हॉल में एग्जाम स्टार्ट होने के बाद मैक्सिमम पंद्रह मिनट आप लेट कर सकते हैं। अगर एग्जाम स्टार्ट होने के पंद्रह मिनट के बाद अगर जाओगे तो आपको एग्जाम में अलाउ नहीं किया जाएगा। क्लियर। उसके बाद यूनिवर्सिटी ने कहा है कि कोई भी मोबाइल फोन या फिर स्मार्ट डिवाइस या फिर स्मार्ट वॉच एग्जाम हॉल में अलाउड नहीं है। याद रखिएगा, मोबाइल फोन, स्मार्टफोन, कुछ भी कम्युनिकेशन डिवाइस जो है वो अलाउड नहीं है। और अगर आप लेकर के जाते हो तो आपके अगेंस्ट में आरए भी हो सकता है, आपके एग्जाम कैंसिल भी हो सकते हैं, या फिर आप, आप कैंसिल हो जाएगा तो स्वाभाविक सा बात है कि आप फेल हो जाएंगे। उसके बाद smoking in exam examination hall is strictly prohibited. Exam hall के अंदर में आके एकदम धुआं धुआं कर दिए, ये सब चीज अलाउड नहीं है, याद रखिएगा। ठीक है, कोई भी नशा गुटखा उटका भी मत खाना बाबू, पहले बता दे रहे। उसके बाद देखो, अच्छा, एग्जाम हॉल में कोई भी बैंड आइटम लेके नहीं आना। बैंड आइटम ना जो भी बैन किया हुआ चीज है, ठीक है, बात सिंपल लैंग्वेज में समझ लीजिए आप। एग्जाम हॉल में जब भी आप जाओगे तो पेन, पेंसिल, स्केल, कैलकुलेटर, जो भी अलाउेबल चीज है वो सारा अपना लेके जाओगे, क्योंकि बहुत बच्चा का क्या आदत है, एग्जाम हॉल में जाएगा तो पेन किसी से मांगेगा, पेंसिल किसी से मांगेगा, इरेजर किसी से मांगेगा, शार्पनर किसी से मांगोगे, तो खुद क्यों आ गए, खुद भी किसी को भेज देते एग्जाम देने। तो सीयू बोला ये सब अलाउड नहीं है, एग्जाम हॉल में अपना पेन लेके आना, अपना पेंसिल लेके आना, अपना स्केल लेके आना, अपना सब कुछ लेके आना। क्लियर। उसके बाद ये जो गाइडलाइंस, जो इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको बताए हैं, इंस्ट्रक्शंस को अगर फॉलो आप नहीं करते हो तो उस केस में आपको एग्जाम देने नहीं दिया जाएगा, याद रखिएगा। अच्छा, एक बात बोला कि अगर किसी को इन्फेक्शियस डिजीज है, जैसे कोरोना इन्फेक्शन वाला चीज है, तो वैसा अगर कोई बीमारी किसी को है या किसी को कुछ हो जाता है, ऊपर वाला ना करे बट अगर किसी को हो जाता है, तो आपको देखिए गवर्नमेंट आईडी हॉस्पिटल बेलियाघाटा में आप अपने आप को एडमिट करिएगा, वहां पे आपके लिए एग्जाम्स का अरेंजमेंट कर दिया जाएगा। कितना मानता है सीयू आपको, देखिए। उसके बाद आंसर बुक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात। आंसर बुक में बोला गया है कि आप अपना सिर्फ रोल नंबर और कॉलेज का जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर जो है, सिर्फ वही लिखना है आपको। अपना नाम और कॉलेज का नाम पेपर में कहीं भी लिखना अलाउड नहीं है। उसके बाद और एक बात बोला हुआ है कि पेपर में कुछ भी ऐसा नहीं लिखना है जो ऑब्जेक्शनेबल हो, जैसे कि रिलीजियस बात लिख दी है या कुछ भी गलत वर्ड लिख दिए, कोई वल्गर वर्ड लिख दिए, ये सब चीज पेपर में लिखोगे तो आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद बोला है कि आप बोथ साइड यूज करेंगे, जब आंसर लिखेंगे तो बोथ साइड यूज करेंगे, फ्रंट पेज भी और बैक पेज भी, नहीं कि एक पेज लिखे दूसरा पेज, फिर दूसरा पेज में चले गए, तीसरा पेज में, नहीं, बोथ साइड आपको यूज करना है। और एक साइड में कम से कम आपको 20 लाइन लिखना होगा, उसके बाद ही दूसरा साइड में आप जा सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आपका पेपर चेक नहीं भी हो सकता है, याद रखिएगा। क्लियर है गाइस? अच्छा, उसके बाद बोला है एक नया चीज, एक यूनिक चीज सीयू ने लाया है, वो ये है कि आपका पेपर अगर 50 मार्क्स से ज्यादा वाला है तो ब्लू आंसर बुक आपको यूज करना है, और अगर आपका पेपर 50 मार्क्स से कम वाला है तो आपको रेड आंसर बुक यूज करना है। क्लियर है गाइस? और ठीक से पेपर जमा देना आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके लिए एग्जाम हॉल में जो गार्डिंग करने आएंगे वो रिस्पॉन्सिबल नहीं, तो ठीक से आप अपना पेपर जमा देकर के एग्जाम हॉल से आओगे। My my dear student friends, I hope आप समझ गए होंगे और आपको अच्छा भी लगा होगा, तो वीडियो शेयर कर दीजिए और थोड़ा सब्सक्राइब कर दो और फॉलो कर दो, ठीक है। और ये सारा गाइडलाइंस आपको अच्छा लगा है बुरा लगा कमेंट करके बताओ कि आप खुश हो कि नाराज हो। Thank you.